Everyone, this is Bharti and welcome back to my channel Dream Maths. और आज हम करने वाले हैं लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स का पार्ट थ्री। ये अभी तक हमारे कंप्लीट नहीं हुआ ये चैप्टर, अभी हमने ग्राफ्स करने हैं और बहुत इजी है ग्राफ बनाने, आपको सोल्यूशन बनाने आई होप क्लियर है। अगर सोल्यूशंस आपको निकालने आते हैं तो ग्राफ बनाना बहुत ईजी है। करते हैं फिर आज की क्लास स्टार्ट। उससे पहले आज के स्लाइड्स देखते हैं। Draw the graph of x plus y equals to seven, आपको ग्राफ्स मिलेंगे और इन फोर फंक्शंस के ग्राफ बनाएंगे और दैट्स इट। और यहाँ पे आज आपकी क्लास बहुत ईजी होने वाली है, ये बहुत ईजी क्लास है आज की, ठीक है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। अगर आपके लिए वीडियोस हेल्पफुल हैं तो लाइक करके भी जाना इन वीडियोस को, ठीक है। चलिए फटाफट से करते हैं स्टार्ट आज की class. First question is draw the graph of x plus y is equals to seven. अगर आपको याद हो कि मैंने सॉल्यूशन निकालने कैसे सिखाए थे, तो मैंने कहा था x को जीरो पुट कर दो, उसके कॉरस्पॉन्डिंग y की वैल्यू निकालो, y को जीरो पुट कर दो, उसके कॉरस्पॉन्डिंग x की वैल्यू निकालो। वही आज हम काम करने वाले हैं जो हम सॉल्यूशंस में कर रहे थे, बट आज हम उन एक्स वाई पॉइंट्स को ग्राफ पे प्लॉट करेंगे। तो करते हैं स्टार्ट, फटाफट से बनाते हैं ये टेबल जिससे हमें ग्राफ बनाना ईजी हो जाए, ठीक है। बेयर कर लेना भाई ये टेढ़ी मेढ़ी लाइंस को, ठीक है। देखो x को क्या है, x को क्या कर रही हूँ मैं, जीरो पुट कर रही हूँ। अगर x को जीरो पुट कर रही हूँ so this will be y is equals to seven, तो मैं y को क्या डाल रही हूँ, सेवन। और अगर मैं y को जीरो पुट कर रही हूँ, मान लो यहाँ पर x plus y equal to seven में, that will be x plus zero is equals to seven, means x is equals to seven. Y को जीरो डालने से x क्या आ रहा है, सेवन, तो y को जीरो डालने से x क्या आ रहा है, सेवन। आपने ये पहले फर्स्ट एंड फॉर्मर थिंग ये टेबल बनाना है जहाँ पे आप x की वैल्यू के लिए y की वैल्यूज निकाल रहे हो और y की वैल्यूज के लिए x की वैल्यूज निकाल रहे हो। सबसे पहले x जीरो और y जीरो ही डाल के देखते हैं क्योंकि ये इजी है, मैंने आपको सॉल्यूशंस में भी बताया था। चलें फिर आगे, अब इसका क्या बनाना है, ग्राफ। मीन्स जहां पे x जीरो होगा वहां पे सेवन को मार्क करना है ना, x जीरो वाई सेवन बनाना है, मीन्स जीरो सेवन। मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था, this is abscissa and this is ordinate. ये x एक्सिस का पॉइंट है, ये y एक्सिस का पॉइंट है। यहाँ पे x एक्सिस जीरो है, मीन्स x एक्सिस पे तो नहीं जाएगा, सिर्फ y पे सेवन जाएगा। तो जब मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करूंगी that will be this zero seven. क्योंकि ये x एक्सिस जीरो है तो ये पॉइंट y एक्सिस पे ही मिलने वाला है, इसलिए पॉइंट यहाँ पर है। Next point seven zero, that will be x पे सेवन वाई जीरो, y axis नहीं है तो x एक्सिस पे ही आपको पॉइंट मिलेगा, है ना। जैसे जीरो एंड सेवन है तो यहाँ पे x एक्सिस जीरो है तो पॉइंट कहाँ मिलेगा, y एक्सिस पे, इसलिए y एक्सिस पे पॉइंट ड्रॉ की है। और अगर हमारे पास है सेवन जीरो, यहाँ पे क्या है y एक्सिस जीरो, तो पॉइंट कहाँ मिला मुझे, x एक्सिस पे मिला।
क्लियर है ये चीज़? तो आपको पॉइंट्स ऐसे ड्रॉ करने हैं। फॉर एग्जाम्पल पॉइंट होता, हाँ आप जीरो सेवन के अलावा कोई और भी पॉइंट ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने एक्स को वन ले लिया, ठीक है। सो अगर आप एक्स को वन लेते हो तो क्या होगा, ये one plus y is equals to seven, y is equals to six, मतलब आपके पास पॉइंट क्या आया, one and six. One and six को ड्रॉ करो क्या आएगा, वन ये रहा और सिक्स ये रहा, मीन्स यहाँ पे कहीं पॉइंट बनेगा, यहाँ पे, है ना। चाहे आप कोई भी पॉइंट ले लो, इसी लाइन के ऊपर वो सारे पॉइंट आपके लाई करेंगे, ये ज़रूरी नहीं है ज़ीरो ज़ीरो लेना, ठीक है। ये तो आप कोई भी पॉइंट ड्रॉ करो वो सारे पॉइंट आपकी इसी लाइन पे ड्रॉ होंगे, इसी लाइन पे लाई करेंगे। वो आप प्रॉपर ग्राफ से करोगे तो आपको पता लगेगा सारे पॉइंट्स इसी लाइन पे आने वाले हैं। आप वन लेके निकालो वैल्यू, टू लेके वैल्यू निकालो, थ्री लेके वैल्यू निकालो। क्लियर है ये चीज़? तो आप ग्राफ पेपर पे प्रॉपर वही बनेगा, बट हमारे लिए, हमारे कन्वीनियंट के लिए कि हमें ईजी हो जाए, हम ज़ीरो ज़ीरो पे चेक कर लेते हैं और यही पॉइंट्स लेते हैं। दो पॉइंट्स निकाल के भी हम ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर है ग्राफ बनाना बहुत ईजी है। नेक्स्ट देखो, draw the graph of each of the following. फिर से x plus y is equals to four, वही करने वाले हैं। x को जीरो डालेंगे और y को वैल्यू निकालेंगे। x की वैल्यू जीरो डालो, दैट विल बी y क्या आएगा फोर, y की वैल्यू जीरो डालो, डाल देते हैं, x की वैल्यू क्या आएगी फोर। तो यही आप इस पे ग्राफ पे देखो zero four and four zero. Zero डालने से हमारा क्वेश्चन इजी हो जाता है, इसलिए हम ज़ीरो से निकालना प्रेफर करते हैं। आप कोई और पॉइंट भी डाल के देखो, इसी लाइन पे लाई करने वाला है। सपोज x को वन डालो तो x plus y is equals to four, y is equals to four minus x. अब क्या डालना है x को one, that will be y three. Means जब मैंने x को वन डाला, y क्या आ रहा है थ्री, तो देखो वन थ्री मेरे को ड्रॉ करना है, कहाँ ड्रॉ करूंगी, x क्या है वन, y क्या है थ्री। देखो एक्स वन और वाई थ्री, ये पूरे ग्राफ पे बना हुआ है, इसलिए यहाँ पे आपको एग्जैक्ट दिख रहा है कि ये पॉइंट इस लाइन पे है। वहाँ पे ग्राफ नहीं था, वहाँ पे रफली बना हुआ था ना, तो आपको एग्जैक्ट नहीं दिख रहा था, पर यहाँ पे देखो बन रहा है वन एंड थ्री, देखो दिख रहा है ना, ये पूरा ग्राफ पेपर पे बना हुआ है ना, इसलिए आपको प्रॉपर दिख रहा है। तो ये पॉइंट है वन थ्री। तो आप कोई भी पॉइंट लोगे, अब इसी लाइन पे लाई करने वाले हैं वो सारे पॉइंट जिनको आप कंसीडर करके अपना टेबल बनाओगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्या है, x minus y is equals to two. ले लेते हैं x को जीरो, कोई दिक्कत नहीं है, x को जीरो ले लो, y will be minus two. ध्यान से, zero minus y two, minus y two, y is equals to minus two, negative है उधर जाएगा, that will be minus two. अगर y को जीरो ले रही हूँ, x will be two, क्योंकि x minus zero two, x में से जीरो गए x ही रहेगा, तो x टू। तो पॉइंट्स क्या बने, zero minus two and two zero, ये पॉइंट ग्राफ। अब पॉइंट्स क्या है, zero minus two two zero. चलिए ग्राफ देखते हैं इसका, कहाँ है ग्राफ, ये रहा ग्राफ इसका, ठीक है। हमारे पॉइंट्स क्या थे, जीरो एंड माइनस टू था आई थिंक, और टू और जीरो, एक बार चेक कर लें, यही थे, बिल्कुल यही थे, ये ग्राफ देखो इसी का है, आपने प्रॉपर ऐसे लाइन मेंशन करनी है, ठीक है। अब zero and minus two, x zero है, y minus two, that will be this point, है ना, और x two y zero that will be this point. देखो आप इसको एक्सटेंड करो, ये यहीं तो आ रहा है, मीन्स इन्होंने पॉइंट लिए टू जीरो फोर टू, आपने लिए ये वाले पॉइंट, फिर भी देखो ग्राफ तो वही आ रहा है, उसी लाइन पे पॉइंट लाई कर रहा है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको बुक्स वाले ही पॉइंट लेने हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है। आप अपने पॉइंट्स भी लो, आपके उसी लाइन पर ही पॉइंट लाई करेगा, आपका ग्राफ सेम आएगा, पॉइंट डिफर हो सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे करते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखो, y is equals to three x, तो यहाँ पे क्या आएगा, y is equals to three x को कैसे करना है, देखो यहाँ पे डाल दो इसको, x ये रहा, y ये रहा, x को डाल दो zero, y will be again zero. अब y को जीरो डाल के मैं नहीं देख सकती क्योंकि x जीरो डालने से ही y जीरो आ गया, ठीक है। अब x को क्या डालती हूँ मैं, one, so y will be three, so points are zero zero and one and three. देखते हैं इसका ग्राफ कहाँ पे है, y is equals to three x ये रहा, तो ये रहा पॉइंट जीरो जीरो, और क्या बना था हमारा वन थ्री, तो जीरो जीरो पॉइंट कहाँ है, ये रहा, वन थ्री पॉइंट कहाँ है, ये रहा, ये रही लाइन, देखो इस लाइन पे लाई कर रहा है। आप खुद ही स्केल से इसको एक्सटेंड करके बनाओगे तो ग्राफ तो सेम बनेगा। हमेशा लाइन को एक्सटेंड करके बनाते हैं जिन पॉइंट्स को आप कवर कर रहे हो। तो ये देखो इससे भी सेम लाइन पे लाई कर रहे हैं, तो आप कोई भी दो पॉइंट्स अपनी मर्जी से ले सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखो लास्ट क्वेश्चन आज का, three is equals to two x plus y, ठीक है। एक्स को क्या डालो, जीरो, तो डाल देते हैं तो क्या बनेगा, three, sorry x y, x को क्या डाला zero, so y will be three, और वाई को डाल दो जीरो, डाल देते हैं, वाई को जीरो डालूं तो क्या आएगा, two x plus zero, two x is equals to three, x is equals to three by two, means y को जीरो डालने से एक्स थ्री बाई टू आ रहा है, जिसका मतलब है वन पॉइंट फाइव, है ना। तो पॉइंट क्या बने, zero three and three by two zero. निकालते हैं इसका आंसर, चलिए इक्वल्स टू ये वाला है, एक्स जीरो वाई थ्री, ये रहा पॉइंट, है ना पॉइंट। और क्या निकाला था हमने, हमने निकाला था वाई जीरो और एक्स थ्री बाई टू, है ना। तो y zero x three by two ये रहा, वाई जीरो एक्स ये वाला पॉइंट, देखो इस कर्व पे लाई कर रहा है, सॉरी इस लाइन पे लाई कर रहा है। तो आप इन्होंने वन वन पॉइंट लिया है, आपने ये वाला पॉइंट लिया, वो वाला पॉइंट भी देखो ग्राफ पे लाई कर रहा है। क्लियर है ये चीज़? वो एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिखाया था ये प्रॉपर ग्राफ पे नहीं बन रहा था, इसलिए आपको पॉइंट यहाँ प्रॉपर शो नहीं हो रहा था। ये जो एग्जाम्पल्स हैं ये ग्राफ पे बने हुए प्रॉपर स्केल से, यहाँ पे आपको शो हो रहा है कि ये पॉइंट उस लाइन पे ही है। आपके बुक के पॉइंट या दूसरे स्टूडेंट से डिफर हो सकते हैं, लेकिन लाइन जो है ग्राफ जो है वो सेम आएगा। क्लियर है ये चीज़? एक और चीज़ मुझे आपसे डिस्कस करनी है, ये तो हमने आपके पास लीनियर इक्वेशन दे रखी थी, आपने ग्राफ बना लिए। अगर आपके पास ऐसे ग्राफ दिया हुआ है।
और ये नहीं दिया हुआ और तीन चार इक्वेशंस दी हुई हैं, सपोज यही फोर, आपको नहीं पता ये किसका ग्राफ है, किस इक्वेशन का ग्राफ है, आप कैसे चेक करोगे? आप ये पॉइंट जो है इन चारों इक्वेशंस में डाल के देखोगे, जिसके लिए ये सेटिस्फाई हो गया वो उसका ग्राफ होगा। अदरवाइज चेक कर लेते हैं फोर्थ में, three is equals to two x plus y, point कौन सा चेक करें, जीरो फोर। मैं एक्स को जीरो वाई को फोर डालूंगी और देखूंगी उसके लिए left hand side right hand side के इक्वल आ रही है कि नहीं। एक्स को डाल देते हैं जीरो, वाई को डाल देते हैं four, three is equals to four, not possible. इसका मतलब ये जो ग्राफ है वो इसका नहीं है, ठीक है ना। अब देखो सेकंड में भी करके देख लो, क्या आएगा, zero four, that will be x को क्या डालूं, एक्स को क्या डालना है जीरो, वाई को क्या डालना है फोर, फिर से four is equals to zero, not possible, तो ये भी नहीं हो सकता। तो ऐसे ही अगर आपको ग्राफ दे रखा है और तीन चार इक्वेशंस दे दी और आपको बताना है किसका ग्राफ है, उनके पॉइंट्स उस इक्वेशन में डाल दो और चेक करो किस इक्वेशन को वो सेटिस्फाई कर रहे हैं। जिस इक्वेशन को वो सेटिस्फाई कर रहे हो वहां पर वही इक्वेशन इसका क्या होगा, उसी इक्वेशन का ये ग्राफ है। आप ऐसे चेक कर सकते हो, ठीक है। I hope you like this video. यहाँ पे आपका फोर्थ चैप्टर खत्म होता है, फोर्थ चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम करेंगे six chapter start, that is lines and angles. जल्दी ही आपको वीडियोस उसकी मिल जाएंगी। टिल देन आप इन चा-, जो भी चैप्टर्स हम कर चुके हैं वन टू थ्री फोर, अच्छे से इनको कर लो। आपको लगता है ये इजी चैप्टर्स है, बट आप जब क्वेश्चन करते हो आपको पता लगेगा कहाँ पे आपके वीकनेसेस हैं, ठीक है। If you like this video do like, share, comment, subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.